Hamara Rajasthan News सच दिखाता है। नमस्कार, मैं मदन लाल और आप देख रहे हैं Hamara Rajasthan News. राजस्थान का एकमात्र वेलकम ITI कॉलेज हातोद जयपुर, जो लड़कियों को निःशुल्क करा रहा है ITI. आज सीधी बात में वेलकम ITI कॉलेज के डायरेक्टर श्रीमान भागीरथ जी चौधरी से वार्ता की हमारे संवाददाता जयपुर से बजरंग सिंह शेखावत ने। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट।
आज हमारे साथ है सीधी बात में बातचीत करने के लिए वेलकम ITI कॉलेज के डायरेक्टर महोदय श्रीमान भागीरथ जी चौधरी, उनसे करते हैं बातचीत। सर, Hamara Rajasthan News चैनल में आपका स्वागत है सर।
धन्यवाद सर।
सर, मैं आपसे सबसे पहले ये पूछना चाहूँगा कि वेलकम ITI कॉलेज आपको ये सर चलाते हुए कितना समय हो गया?
चार साल हो गए।
सर, आज से पहले यहाँ कितने बेंच निकल चुके हैं सर?
दो बैच निकल चुके।
सर, आज से पहले जितने ये जो बेंच निकले हैं उनमें से आपके बच्चे यहाँ से निकल कर कोई सरकारी सेवा में चयन हुआ हो या कंपनी में लगा हो, उसके बारे में कुछ प्रकाश डालना चाहें।
अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों में गए हैं हमारे बच्चे, काफ़ी सिलेक्शन हुआ है। हीरो है, एलजी है, मारुति है, इन अंतर्राष्ट्रीय जो कंपनियाँ हैं वहाँ पे अपने बच्चे सेलेक्ट हुए हैं।
तो सर, आपका कहना है कि ITI के अंदर अच्छा जॉब है, अच्छा स्कोप है सर, इसके बारे में कुछ प्रकाश डालना चाहिए आप।
बिल्कुल सर, ITI एक ऐसा व्यवसाय है जहाँ पे व्यक्ति या लड़का जो कर लेता है उसमें बेरोज़गार नहीं रह सकता। वो खुद का स्वरोज़गार बहुत कर सकता है।
तो सर, मैं जब हमारी राजस्थान न्यूज़ की टीम आ रही थी और आपके जो कॉलेज है उसके बाहर मैंने एक लिखा हुआ देखा कि लड़कियों के लिए निःशुल्क आप ITI करवाने जा रहे हो, क्या इसमें क्या इस पर बताइए सर थोड़ा।
बिल्कुल सर, हमारा उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्र में क्या है कि लड़कियाँ इस क्षेत्र में आती नहीं है, तो उस क्षेत्र में से लड़कियों को आगे लाने के लिए और उनको आगे अपने इलेक्ट्रीशियन ट्रेड जो है उसमें आगे लाने के लिए हमने लड़कियों को निःशुल्क शिक्षा देने का हमारी संस्थान की ओर से निर्णय लिया गया है। इसके द्वारा हम केवल बच्चों से जो एग्ज़ाम फ़ीस होती है वो ली जाएगी, बाकी सारी फ़ीस कॉलेज उनको फ्री ऑफ कॉस्ट करवाएगा। ये दो साल का कोर्स होता है। इसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है लड़कियों को कि हर चीज़ में इनको आरक्षण होता है तो जल्दी से उनको जॉब लग जाती है। जबकि अन्य जो कोर्स है उसमें जैसे अब लड़कियों के कोर्स होते हैं ब्यूटी पार्लर, उनमें गवर्नमेंट जॉब नहीं लगती, इसमें सबसे ज़्यादा गवर्नमेंट जॉब लगती है।
सर, आज से पहले जैसे लड़के ITI करते हैं तो आपने जो लड़कियों के लिए निःशुल्क ITI शिक्षा शुरू की है, तो उन लड़कियों के लिए, उन बच्चियों के लिए, उन बच्चियों के जो माता-पिता अभिभावक, उनको आप Hamara Rajasthan News चैनल के माध्यम से क्या संदेश देना चाहते हो सर?
मैं तो इतना ही कहना चाहूँगा सभी अभिभावकों और छात्र और छात्राओं को कि आपका जो इलेक्ट्रिशियन ट्रेड है उसमें सबसे ज़्यादा स्कोप है अभी वर्तमान में, और लड़कियों के लिए सबसे बड़ा स्कोप यह है कि अगर ये लड़कियाँ आगे बढ़ेगी तो संस्थान का भी नाम होगा और उन लड़कियों के जो अभिभावक गरीब होते हैं वो आगे पढ़ा नहीं पाते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा वो अपनी बेटियों को आगे लाएं और उच्च शिक्षा प्रदान करें उनको। क्योंकि अभी गवर्नमेंट ने एक नया नियम लागू किया है कि टेंथ पास अगर कोई करता है तो उसको ट्वेल्थ के समकक्ष मान्यता दी जाएगी। तो इसीलिए ग्रामीण क्षेत्र में ज़्यादातर लड़कियां टेंथ पास करके छोड़ देती है पढ़ाई। उसी को आगे बढ़ाने के लिए हमने कि आगे आएंगे, गरीब जो मध्यम वर्ग होता है वो आगे पढ़ाता नहीं है, उसी को आगे लाने के लिए हमने लड़कियों को निःशुल्क शिक्षा देने का प्रयास किया है।
सर थोड़ा यही बता दीजिए, यदि किसी बच्चे के अभिभावक हैं, वो लड़के हैं या लड़की है, लड़कियों को तो आप इस वर्ष से निःशुल्क ITI करवा रहे हो, तो इसकी कोई फॉर्म भरने की कोई निश्चित तारीख कब तक है, कोई एडमिशन लेना चाहे तो कब तक ले सकते हैं सर?
अभी पंद्रह तारीख तक एडमिशन की प्रक्रिया चालू है ऑनलाइन, वो पंद्रह तारीख तक फॉर्म फिल कर सकते हैं संस्थान में और ई मित्र के माध्यम से। सबसे बड़ा मैं ये कहना चाहूँगा सभी अभिभावकों को कि वो एक बार संस्थान में आकर हमारा जो कैंपस है उसका निरीक्षण करें और जो स्टाफ है उसका वो अवलोकन करें, ताकि जो बाहर जो व्यवसाय होता है कम फीस में ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा ज्ञान उनको हमारे यहाँ दिया जाता है।
सर ये बात तो आपके जो वेलकम ITI कॉलेज में कोई विद्यार्थी पढ़ते हैं कहीं उनसे हमारी बात हुई तो फीस तो यहाँ आपके नाम मात्र की ली जाती है सर। तो मैं आपसे आ, आगे ये कहना चाहूँगा कि इस समय आपको पूरे प्रदेश की जनता देख रही है, तो आप उन बच्चियों को और बच्चियों के माता पिताओं को या बच्चों के माता पिता को इस हमारे चैनल के माध्यम से क्या संदेश देना चाहते हो सर?
मैं तो यही संदेश देना चाहूँगा कि बेटी पढ़ाओ देश बचाओ, तो बेटियों को ज़्यादा से ज़्यादा आगे लाएं और हमारे यहाँ पे निःशुल्क जो शिक्षा दी जा रही है उसका लाभ उठाएं।
Thank you sir. ये थे जी वेलकम ITI कॉलेज के डायरेक्टर महोदय आज सीधी बात में। तो यहाँ आने से हमें सबसे अच्छी चीज़ तो ये मिली कि ये वेलकम ITI कॉलेज में लड़कियों के लिए निःशुल्क ITI करवा रहे हैं। जयपुर से बजरंग सिंह शेखावत।